हाय फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये Mahindra supro गाड़ी है और ये गाड़ी अभी हमारे पास खींच कर आया है और देख सकते हैं पार्टी का कंप्लेन है, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो इसका मैंने मीटर पे सबसे पहले लाइन इग्निशन ऑन करने के बाद check Kiya, लाइन सब सही आ रहा। प्लस ई सी एम यहाँ पर रहता है इसका, ई सी एम के पास मैंने फ्यूज check Kiya, ये फ्यूज बॉक्स है, आप देख सकते हैं ये फ्यूज बॉक्स है। फ्यूज बॉक्स में मैंने check Kiya, यहाँ पर आपका ई सी एम का है फ्यूज, ब्रेक का है, उसके बाद ई सी एम का एक और दो ई सी एम का फ्यूज है, यहाँ पे दो ई सी एम का है। ये फ्यूज मैंने check Kiya, और मेन रिले भी यहाँ पे भी मैंने check Kiya, ये सही है, फ्यूज भी सही है, रिले भी सही है, मेन फ्यूज भी इसका सही है, और ये ई सी एम भी check Kiya, ई सी एम भी सही है, ई सी एम का कनेक्टर भी सही है, ई सी एम के कनेक्टर से भी कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। इसका मैं पूरा आगे डैशबोर्ड वायरिंग जो होता है ये आप देख सकते हैं, डैशबोर्ड वायरिंग, ये डैशबोर्ड वायरिंग से भी मैंने check Kiya और फ्यूज़ से भी check Kiya, रिले फ्यूज़ जितने भी है, स्टार्ट नहीं हो रहा गाड़ी। आ, गाड़ी नहीं स्टार्ट होने का कारण फ्रेंड क्या है, जब मैंने इसका check Kiya, पार्टी से पूछा कि गाड़ी में तेल है कि नहीं है, तो पार्टी बोला हमारे गाड़ी में सात लीटर तेल है, आठ लीटर तेल है, तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने ये हाई प्रेशर पंप है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं, आपको एक मिनट में दिखाता हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड, ये सेल्फ के बगल में हाई प्रेशर पंप लगी हुई है। तो जब मैंने इसका पाइप को, ये ऊपर वाला पाइप जो है, ये भाग को मैंने जब खोला, ये नट को जब मैंने खोला और check Kiya तो इसका तेल यहाँ से नहीं आ रहा था। यहाँ से फ्रेंड इसका तेल नहीं आ रहा था। ये रहा आपका हाई प्रेशर पंप, आप देख सकते हैं अच्छी तरीक़ा से। तो यहाँ से मैंने check Kiya तो इस पर तेल नहीं आ रहा था फ्रेंड, इस पर तेल नहीं आ रहा था। तो फ्रेंड अगर किसी भी गाड़ी में स्टार्टिंग ट्रेबल हो तो आप check कर सकते हैं। सबसे पहले इग्निशन ऑन करके आप अपना मीटर का लाइन check कर सकते हैं, उसके बाद आप रिले फ्यूज ये सब check कर सकते हैं। फिर भी आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा तो फिर आपको check करना पड़ेगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस गाड़ी में फॉल्ट कहाँ से, क्या फॉल्ट था, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और इसका जब मैंने ये हाई प्रेशर जब मैंने खोला फ्रेंड, आप खोल के ये नट देख सकते हैं, फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस जगह पर है सेल्फ के ठीक बगल में और अल्टरनेटर के ठीक ऊपर में बीच सेंटर में रहता है हाई प्रेशर। ये जिस पे मेरा ये उंगली का निशान जो जा रहा है, ये, ये हाई प्रेशर है। तो ये मैंने नट खोल के जब check Kiya तो यहाँ पे तेल नहीं आ रहा, तेल नहीं आ रहा था। तो कारण क्या था फ्रेंड, हमको इसका गया कि एफ डी बी नहीं काम कर रहा है, या एफ डी बी शॉर्ट होगा, या एफ डी बी का वायर डैमेज होगा।
तो उसके बाद मैंने मोटर check Kiya फ्रेंड, मोटर भी वर्किंग सही हो रहा, मोटर भी अच्छा चल रहा, मोटर से भी कोई दिक्कत नहीं हमको बुझाया फ्रेंड। तो मैंने इसका एफडीबी check Kiya, आपको दिखाते हैं एफडीबी भी कहाँ पर होता है। हम लोग की तरफ उसको एफडीबी बोला जाता है। आप देख सकते हैं, आप भी गाड़ी के नीचे मैं ढुक के आप लोग को दिखा रहा हूँ कि एफडीबी कहाँ होता है। यहाँ से तो आपको नज़र नहीं आएगा, ये नोजल के ठीक नीचे में ही एफडीबी होता है, माचिस का डिबिया के नियर होता है फ्रेंड। तो अभी मैं नीचे जाकर आप लोग को दिखा रहा हूँ कि एफडीबी कहाँ होता है। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, अभी मैंने नीचे आ गया, गाड़ी के नीचे आ चुका हूँ और ये ऊपर से हल्का लाइट आ रहा, तो मुश्किल नहीं है फ्रेंड। आप देख सकते हैं ये हमारा जो हाथ उंगली का इशारा है, ये एफडीबी है। इसको हम लोग के तरफ एफडीबी बोला जाता है, जो माचिस का डिबिया के नियर होता है। इसमें तीन पाइप लगा रहता है, एक जो है कि आपको हाई प्रेशर की तरफ आता है, हाई प्रेशर से जो आता है पाइप वो, इस पे से दो पाइप जो होता है वो नोजल की तरफ जाता है। तो मैंने फ्रेंड जब वहाँ हाई प्रेशर पे तेल check Kiya, नहीं आया, तो मैंने फिर एफडीबी का कोड check Kiya कि हो सकता है कि मोटर का कोड डैमेज हो होने के कारण मोटर जो है प्रेशर में तेल नहीं देता हो। मैंने एफडीबी को भी बढ़िया से check Kiya, एफडीबी भी इसका फ्रेंड सही है और ये कोड भी सही है, वायर भी इसका सही है, कहीं से डैमेज नहीं है फ्रेंड। तो उसके बाद मैंने इसका क्या किया, टंकी के तरफ मैंने टंकी के पास आके फ्रेंड, मैंने ये डीजल फिल्टर है supro गाड़ी का, तो मैंने ये फ़िल्टर check Kiya कि फ़िल्टर में कचरा नहीं ना है, ये फ़िल्टर में कचरा उचड़ा, तो फ़िल्टर जाम भी नहीं था फ्रेंड, फिर तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। और वायरिंग में भी ऐसा इसका इंजन वायरिंग में कोई फॉल्ट उल्ट नहीं था। तो मैंने ये पाइप, ये आप जो पाइप देख रहे हैं, ये इंजन के तरफ जाता है, हाई प्रेशर में ये पाइप लगता है। मैंने जब ये पाइप को निकाला, आप देख सकते हैं, एक मिनट आपको दिखाते हैं वीडियो। आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, ये डीजल फिल्टर के बगल से ये जो पाइप है, ये, ये लॉक को दाब कर जब मैंने इसको निकाला, निकालने के बाद इग्निशन ऑन किया, ऑन करने के बाद एक लीटर का पानी का बोतल मैंने लिया, लेने के बाद इसको check Kiya मैं जब प्रेशर, तो तेल का प्रेशर नहीं आ रहा था फ्रेंड, एकदम जो इसका तेल आना चाहिए हाफ लीटर के अंदाज में। एक बार चाबी जब इग्निशन आप ऑन करते हैं तो टंकी जब मोटर आपका चलेगा तो हाफ लीटर के लपेट में इसका तेल आना चाहिए फ्रेंड। तो जब मैंने इसको खोल कर ये लॉक को दाब के, ये दो साइड में लॉक है, ये लॉक है पुश लॉक, ये लॉक दबाता है, ये जब निकाला मैंने check Kiya तो तेल प्रेशर नहीं आ रहा था फ्रेंड।
तो तेल जब प्रेशर नहीं आया, जब इसका तेल प्रेशर नहीं आया फ्रेंड, तो मैंने समझ गया कि इसका मोटर में फॉल्ट है। ना इसका वायरिंग से कोई डिस्टर्बिंग है, और नहीं इसका ईसीएम से, और नहीं इसका। देखिए मोट सबसे पहले तो आप लोगों को समझना ये है कि ईसीएम चलाने के लिए ईसीएम चलाने के लिए रिले फ्यूज़ तो होता है फ्रेंड, मगर टंकी का मोटर चलाने के लिए कोई इसमें रिले और फ्यूज़ नहीं होता। इसका होता क्या है, होता क्या है फ्रेंड, देखिए अभी इसका मैंने टंकी जब उतार लिया और उतारने के बाद जब मैंने इसका मोटर check Kiya, आप देख सकते हैं ये हमारे पास मोटर है और ये टंकी है। तो जब मैंने मोटर इसका check Kiya तो मोटर ऐसे देखने में फ्रेंड हमको अच्छा लगा कि हाँ मोटर सही है। तो जब मोटर को मैंने बाहर निकाल के, ये तेल है, तेल में डाल के जब मैंने इसका कोड लगाया, कोड लगाने के बाद जब इसका मैंने प्रेशर देखा तो आप देख सकते हैं ये मेन पाइप है और ये रिटर्निंग पाइप है। इससे आपको इंजन की तरफ तेल जो जाता है प्रेशर में वो लाइन होगी आपको, और जब उधर से जब रिटर्निंग आता है तो ये लाइन हो गया। तो जब मैंने इसका, जब मैंने फ्रेंड टंकी उतारा, उतारने के बाद इसका मोटर मैंने जब बाहर निकाला, आप देख सकते हैं ये कवर है मोटर का। ये मोटर जब मैंने निकाला, निकाल के किया क्या कि बाल्टी में डालकर इस तरीक़ा से बाल्टी में मैंने डाल दिया। और डालने के बाद जब इसमें कनेक्टर लगाया मैंने और इसका प्रेशर check Kiya तो प्रेशर नहीं आ रहा था। तो फॉल्ट तो यहाँ पता चल गया फ्रेंड कि इसका मोटर डैमेज है, मोटर ख़राब हो चुका है, जिसके कारण प्रेशर नहीं दिया और इसी के कारण फ्रेंड गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। फिर मैंने सोचा कि एक दिमाग इसमें लगाने का सोचा कि दिमाग लगाया जाए, आखिर प्रेशर क्यों नहीं दे रहा। तो जब मैंने इसका check Kiya कि मोटर तो लो, लो प्रेशर है, प्रेशर नहीं दे रहा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मोटर में से ये पाइप जो निकला है, ये इस तरीक़ा से देख सकते हैं यू बना हुआ है फ्रेंड, यू बना हुआ है। और यू बनकर ये आपको ऊपर मेन पाइप की तरफ जा रहा, ये मेन पाइप हो गया। और ये आपको उसी में से कनेक्ट होकर ये नीचे की ओर जा रहा जो रिटर्निंग हो गया। जब मोटर इस पर तेल चढ़ाएगा इस पाइप से तो आधा तेल आपका इधर गिर जाएगा, आधा तेल ऊपर जाएगा। तो ये प्रेशर नहीं बना रहा था, जिसके कारण गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ। तो मैंने वायरिंग भी इसका check Kiya, इसका मैंने फ़िल्टर के पास से भी check Kiya कि फ़िल्टर जाम हो या फ़िल्टर भी इसका सही था फ्रेंड। तो मैंने इसमें एक दिमाग लगाया है फ्रेंड, ये जो रिटर्निंग पाइप है, हो रहा था इसमें क्या कि ये मोटर यहाँ से तेल चढ़ाया ये पाइप से, और ये तेल इस तरीका ऊपर आधा जा रहा था, आधा तेल इधर से ये रिटर्निंग होकर इधर गिर जा रहा था फ्रेंड, जिसके कारण ये प्रेशर नहीं बना पा रहा था। अब तो इसमें मैंने क्या किया कि एक 10 नंबर का बोल्ट लिया। अब बोल्ट लेने के बाद देख सकते हैं बोल्ट ये रिटर्निंग पाइप में मैंने फिक्स कर दिया। फिक्स करने के बाद इसके बाद इसका प्रेशर मैंने check Kiya तो प्रेशर पहले से बहुत ज़्यादा इसका बढ़ चुका था। उसके बाद मैंने गाड़ी में ऐसे ही बाहर में बाल्टी में तेल डालकर और मोटर डालकर जब मैंने इसको लगाकर इस तरीक़ा से आपको दिखाते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने जब वो बोल्ट लगाया, अब बोल्ट लगाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बोल्ट फिर से नज़र आएगा, ये रहा। ये बोल्ट लगाने के बाद जब मैंने इसका कोड लगाकर जब इसका प्रेशर check Kiya, एक मिनट आपको प्रेशर भी मैंने दिखाता। अभी ऑन करिए, देख सकते हैं फ्रेंड प्रेशर इसका पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ठीक है फ्रेंड, तो पहले इसका प्रेशर नहीं आ रहा था तेल का। तो फ्रेंड देख सकते हैं इस तरीक़ा से मैंने ये गाड़ी को स्टार्ट किया। ये आप गाड़ी देख सकते हैं हमारे पास अभी लगी हुई है। तो कभी भी किसी भी मोटर अगर डैमेज हो या रास्ते में आप फंस चुके हैं तो आप ये दिमाग लगा सकते हैं फ्रेंड, जो मोटर से आपको ऊपर की ओर पाइप जाता है तेल तेल चढ़ाने के लिए, उसमें आपका अलग से एक रिटर्निंग भी उसी में ज्वाइंट रहता है। देख सकते हैं ये है मेन पाइप। तो इसमें मैंने 10 नंबर का जब बोल्ट सटाया, इसमें जाम किया, तो उसके बाद इसका प्रेशर बढ़ भी गया फ्रेंड और गाड़ी भी स्टार्ट हो गया है। तो मेन बात है, आप लोग समझ सकते हैं कि इसका Tanki supro, खास करके supro गाड़ी का टंकी का मोटर चलाने के लिए इसमें ना रिले होता है ना फ्यूज होता है। इसमें ईसीएम, इसमें कंटिन्यू लाइन आएगा और ईसीएम जब अर्थ छोड़ेगा तो ये मोटर ऑटोमेटिक अपने आप चालू हो जाएगा। तो हमारे वीडियो में आप लोग बने हुए रहिए और प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है हमारा वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करते जाइए। और आप लोग देख के भी दिमाग लगा सकते हैं फ्रेंड, ये नट यहाँ पे लगा दिए तो गाड़ी स्टार्ट हो गया, नहीं तो ये इसका मोटर चेंज करना पड़ता, तभी ये गाड़ी स्टार्ट हो गया।